अगर पाना है मंजिल तो अपना रहनुमा खुद बनो, अगर पाना है मंजिल तो अपना रहनुमा खुद बनो, वो अक्सर भटक जाते हैं जिन्हें सहारा मिल जाता है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल RRB Math key 94 में और मैं हूं अनिल कुमार। दोस्तों आज हम चक्रवृद्धि ब्याज यानी compound interest का पार्ट 11 पढ़ेंगे और आज हम इस टाइप के क्वेश्चन को पढ़ेंगे। जब समय तीन वर्ष दिया हो तब साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर ज्ञात करना। दोस्तों आज हम इसी टाइप के क्वेश्चन को पढ़ेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि हमसे नए स्टूडेंट जुड़ सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, आठ हज़ार रुपया को पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्षों तक रखने पर चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर कितना होगा। दोस्तों यहाँ पे तीन वर्ष का हमें पूछ रहा है और इसके पिछले वीडियो में हम लोग दो वर्ष का पढ़े हैं और यहाँ पे हमें पढ़ना है तीन वर्ष का। देखिए तीन वर्ष के लिए जब देता है तो इसका फार्मूला होता है, फार्मूला क्या होता है, अंतर बराबर होगा, तीन वर्ष के लिए अलग फार्मूला होगा, अंतर बराबर होता है पी इंटू आर, कोष्टक में होता है तीन सौ प्लस are बटे सौ का क्यू होता है। दोस्तों इसी फार्मूले पर हम इसको हल करेंगे। अगर मान लीजिए अगर मान लीजिए यहाँ पे अगर मूलधन पूछता है यानी पी अगर पूछता है तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, अंतर, अंतर लिखेंगे। इसके बाद गुणे सौ पे तीन घात बटे पी इंटू आर कोष्टक में तीन सौ प्लस आर. अगर ये दोस्तों मूलधन पूछेगा तो उसके लिए हम इस फार्मूले का प्रयोग करेंगे। यदि अगर अंतर पूछता है तो इसके लिए इस फार्मूले का प्रयोग करेंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़ते हैं। दिया हुआ है आठ हज़ार रुपये को पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्षों तक रखने पर चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर कितना होगा। दोस्तों यहाँ पे अंतर वाला पूछा है, यानी अंतर पूछा है साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का। तो अंतर बराबर क्या होता है, मूलधन होता है, यानी पी होता है, तो मूलधन इसमें कितना है, आठ हज़ार है, तो इसके जगह हम लिखेंगे आठ हज़ार और इंटू are दिया हुआ है तो आर कितना होता है, यहाँ पे दोस्तों देखिएगा यहाँ पे आर स्क्वायर होगा, आर स्क्वायर बना लीजिएगा, ये आर स्क्वायर होगा। अब यहाँ पे देखेंगे आर कितना है, तो यानी जो दर है पाँच परसेंट है तो पाँच का वर्ग करके लिखेंगे तो कितना होगा पच्चीस, और गुणे तीन सौ प्लस आर है, यानी दर पाँच परसेंट है, तो तीन सौ में हम पाँच जब जोड़ देंगे तो कितना होगा, तीन सौ पाँच होगा। बटे यहाँ पे सौ पे तीन घात है, हम इसको जो है तीन बार लिख लेंगे। अब यहाँ से हम काटेंगे, काटेंगे तीन जीरो से यह तीन जीरो कटा, और दो से कटेगा, दो से काटेंगे तो दो पचे दस और दो चौके आठ, पाँच से काटेंगे पच्चीस को तो पाँच पचे पच्चीस हुआ। और यहाँ से देखिएगा ये पाँच से काटेंगे दस को तो पाँच दूना के दस यानी बीस बचा, चार से काटेंगे बीस को चार पचे बीस, और पाँच से हम काटेंगे तीन सौ पाँच को तो पाँच छः के तीस और पाँच एक कम पाँच, यानी कितना हुआ इकसठ रुपया हुआ है। इकसठ रुपया दोस्तों आपका आंसर होगा, यानी अंतर कितना होगा इकसठ रुपया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिया है पाँच हज़ार रुपये को दस प्रतिशत की वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्षों तक रखने पर चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर कितना होगा। दोस्तों यहाँ पे अंतर ही पूछ रहा है, तो अंतर बराबर होता है, अंतर बराबर क्या होता है, पी होता है इंटू आर स्क्वायर कोष्टक में तीन सौ प्लस आर और बटे कितना होता है सौ पर तीन घात। हम इसी के फॉर्मेट में रख देंगे। यहाँ पे पी है तो पी कितना दिया हुआ है पाँच हज़ार है, हम इसके जगह पाँच हज़ार रखेंगे। दर कितना है दस परसेंट है, तो आर का स्क्वायर है यानी हम दस का स्क्वायर कर लेंगे, दस दहा में सौ, और यहाँ पे तीन सौ प्लस आर तो तीन सौ आर जो है दस परसेंट है तो तीन सौ और दस कितना हो गया तीन सौ दस होगा, बटे सौ को हम तीन बार नीचे लिखेंगे, सौ गुणे सौ गुणे सौ। यहाँ से हम काटेंगे दो जीरो से दो जीरो, यहाँ से दो जीरो से दो जीरो, सॉरी यहाँ पे पाँच हज़ार है, यहाँ पे भी हम दो जीरो से दो जीरो काटेंगे। अब यहाँ पे देखिएगा एक जीरो से ये एक जीरो, एक जीरो से ये एक जीरो कटा। अब कितना हो गया, कितना यहाँ पे बचा, पाँच से इकतीस में गुणा कर देंगे तो पाँच एक कम पाँच और पाँच तिहाई पंद्रह, यानी एक सौ पचपन रुपया हमारा आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है वह धनराशि कितनी होगी जिसे दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्षों तक रखने पर साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर एक सौ पचपन रुपया प्राप्त होता है। यहाँ पे देखिएगा अंतर दिया हुआ है एक सौ पचपन रुपया, हमें निकालना क्या है, मूलधन निकालना है। तो मूलधन वाला फार्मूला लगाएंगे। मूलधन बराबर क्या होता है, मूलधन पी बराबर होता है अंतर अंतर गुणे सौ पर तीन घात बटे आर स्क्वायर और कोष्टक में तीन सौ प्लस आर होता है। दोस्तों हम इसी फार्मूले पर रखेंगे, यानी इसी ट्रिक पे हम लगाएंगे। ये कितना दिया हुआ है, अंतर कितना दिया हुआ है, एक सौ पचपन रुपया गुणे सौ को हम तीन बार लिख देंगे, गुणे सौ तीन बार लिखेंगे। इसके बाद आर कितना दिया हुआ है, दस परसेंट, तो आर का स्क्वायर यानी दस का स्क्वायर कितना होगा, सौ। और यहाँ पे तीन सौ प्लस are है तो तीन सौ और दर दस है तो तीन सौ दस हो गया। अब यहाँ से हम काटेंगे, यहाँ सौ से सौ काटेंगे, एक जीरो से ये एक जीरो काटेंगे, इकतीस से काटेंगे एक सौ पचपन को तो पाँच बार में कटेगा। अब कितना बचा, गुणा कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार होगा, यानी पाँच हज़ार दोस्तों आपका आंसर होगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप इस क्वेश्चन को अच्छे से समझ गए होंगे। चलिए अगला देखते हैं। चौथा क्वेश्चन दिया है, वह धनराशि कितनी होगी जिसे दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्षों तक रखने पर साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर तिरानवे रुपया प्राप्त होगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर भी अंतर दिया हुआ है, धनराशि पूछ रहा है यानी मूलधन पूछ रहा है, तो हमें करना क्या है, सीधा हमें वही ट्रिक याद रखना है। P बराबर P बराबर अंतर गुणे सौ का क्यूब बटे आर स्क्वायर कोष्टक में तीन सौ प्लस आर. तो अंतर कितना दिया हुआ है, तिरानवे गुणे सौ को तीन बार हम लिख लेंगे, बटे कितना होगा, आर दिया हुआ है तो आर यानी दर कितना है, दस परसेंट है, तो हम इसको स्क्वायर करके लिखेंगे तो सौ होगा। और तीन सौ प्लस are दिया हुआ है तो तीन सौ और आर दस है तो कितना होगा, तीन सौ दस होगा। तीन सौ दस हुआ। अब यहाँ से सौ से सौ को काटेंगे, एक जीरो से यहाँ से एक जीरो काटें। अब यहाँ पे इकतीस से हम तिरानवे को काटेंगे तो इकतीस तिया तिरानवे तीन हो गया, यानी यहाँ पे कितना बचा, यहाँ पे तीन गुणे सौ गुणे दस बचा है। जब गुणा करेंगे तो कितना होगा, तीन हज़ार होगा, यानी तीन हज़ार रुपया दोस्तों आपका आंसर होगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप इस क्वेश्चन को भी अच्छे से समझ गए होंगे। तो दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिए। धन्यवाद।